Hello 7th class, today we are going to continue our second chapter from history. Before starting our chapter, welcome to my YouTube channel, Skooli Gyan. Skooli Gyan से जुड़ी हर अप्डेट को पाने के लिए, सब्स्राइब करें, हमारा चैनल और लेटेस अप्डेट पाने के लिए, प्रेल आइकन को प्रेस करना ना मुँए. As we know, हमने जो हमारा चैप्टर या हमारा फर्स्स वीडियो जो स्टॉप किया था, या हमारा था, कैसे राजा माराजा अपना रूल किया करते थे, या अपने गिंडम को स्टैब्लिश किया करते थे, उसमें हमने पढ़ा था कि उनके कुछ ट्रडिशनल प्रोफेशन हुआ करत अपने प्रोटेक्शन का या किसी प्रजा अगरा को प्रोटेक्शन या उनको स्रक्षा काम करते थे, वही पे जो ब्रामिन हुआ करते थे, अलग-अलग यग अगरा या अलग-अलग पाच, पुजाबाद वगरा करवाया करते थे, तो वैसे अलग-अलग सब लोगों का occupations या उनका बोल सकते हैं एक traditional profession हुआ करता था आज हम लोग उसी कहा के continue करेंगे जो हमने लिव किया था last time पे जैसे दिया वास में do you think being born as चात्रिया was important in order to become a ruler during this period मतलब क्या बोद रहा है कि आपको लगता है कि जो चात्रिया इस time पे born गए थे जन्हों ने जन्हों लिया तो उनका important मतलब like for example next ruler बना या next particular राजा बना वो इस period के अंतर जरूरी था या ऐसा important है तो इसका answer में भी अगर हम लोग बोले कि like yes क्योंकि में भी क्या होता था starting में ancient time की बात करें तो इस time पे राजा का बेटा ही राजा बना करता था जैसे हम लोग starting से history के बारे पढ़ते आए हैं या हम लोग movies वागर में देखते हैं इसके आगे हम लोग continue करेंगे administration in the kingdom kingdom के अंदर administration कैसा था okay student important thing जो मैं आपको बताना चाहूंगा वो यह कि जो भी इसमें से hard words होंगे मतला हमारे chapter जो अभी चल रहा है या whatever next chapter जो भी चलेगा तो इसके जो भी hard words होंगे जो भी अलगता है मुझे कि आप लोगों को इसका means नहीं पता होगा या इसका means नहीं जानते होंगे तो इस का means होता है या particular हमारे chapter में क्या उसका means लिया गया है या क्या उसका uses लिया गया है तो start करते हैं आगे तो administration and kingdoms की बात करें हम लोग तो इसमें दिया हुआ है many of these kings adopted high sounding titles such as maharaja adiraj greet king over lord of kings मतलब क्या होता है कि like इस time पर राजा महाराजा हुआ करते थे उनको अलग लग टाइटल से जाना जाता था या लग लग टाइटल उनको दिया जाता था for example के लिए यहां पर दिया हुआ है महाराजा दिराज मतलब महाराजाओं का राजा मतलब कहने मीज राजाओं का भी राजा ठीक है जिसमें इंग्लिक्स के अंदर उसको मेंशन किया है ग्रीट किंग महान राजा या ओमलोड ऑफ किंग मतलब कोई राजा ओगी उपर जो सब महान होता है उसके लिए फिर दिया हुआ नेक्स से थी भुवन चक्रवरतिन ठीक है यह भी सेम वही है लौड ओफ तरी वर्ल्ड मतलब यतने भी त्री वर्ल्ड से तीन संसार है उन स संसारों में उनका बोलते हैं like head बोलते हैं या उसका सबसे हाइस्ट मतलब कहने ही में इस खुदको अलग-अलग title से यह लोग नवाजा करते थे यह अलग-अलग title दिया करते थे वह सी के भिहाप में इनको जाना जाता था या बूला जाता था फिर आगे दिया हुआ है and so on ठ किये गया है फिर next however in spite of such claims they often share power with their summons as well as with association of business traders and farmers मतलब क्या बोला गया है कि यह लोग इतना महान होने के बाद में या फिर बोसेते हैं इतने महान नाम रखने के बाद में या title लेने के बाद भी क्या थे अपनी जो पावर थे वो शेर क्या करते थे यह मतलब आप यहां बादने से मतलब यह नहीं कि लाइक एक फिर अपना kingdom दे दिया यह फिर आज में अपनी power वगरा जो है like leave कर दी या उसको बोलता है छोड़ दिया इसा कुछ नहीं वो क्या करते थे आप क्योंकि नॉमल राजा जो होता था पूरे kingdom पर क्या नहीं करता था राज कर सकता था यह बूलता है राजा जो है all over control नहीं करता था तो उसने वो क्या करता था नीचे काम करने वाले जो भी अधिकारी वागर होते थे या बोल सकते तो तो भूसर्ए क्या करता था हुन को पॉमान क्या करता था। तो इसमें उसमें जrows सामन्त हुआ करते थे। जो कि और फूरंच के लिगुपन साथ के बाद में पूरे किंग्टम को। फिर उसके बाद में बोला गया है, इसके साथ साथ कुछ ऐसे association भी है, association में हम लोग बात करें संगु हो गया, या संगठन बोल सकते हैं, जो कि किसानों के हुआ करते थे, traders, मतलब व्यापारियों के हुआ करते थे, brahmans, मतलब जो brahmans के हुआ करते थे, ठीक है, तो मतलब कहने या इन राज्यों में, जो resources हुआ करते थे, जहां से क्या करते हैं, यह राजा वगरा, obtained क्या करते थे, obtained से मतलब for example के लिए, अनाज, food green वगरा लेना, या revenue, मतलब tax हो गया रपकर वगरा जो लेना, वो इन प्रोडूसर या particular इन चीजों से लिया करते थे, आप इसमें दिय मतलब किसान हो गया, cattle keeper, cattle keeper मतलब वो गया, जो होता है, particular मवीशी रखता है, मवीशी में आपके भीडबकरी वगरा आगे, इनका group बोल दो, फिर भैंस या काओ, बफेल वगरा जो होता है, इनके group को, तो आपके cattle keepers हो गया, फिर दिया वाए, artitions, artitions मतलब कलाकार वगरा, त इतरे से राजय इनके पर depend होता, फिर आगे दिया हो है, who are often the persuaded of the, sorry, repeat, who are the often the persuaded or complained, sorry, who are the often persuaded or the complained to surround, sorry, who are often persuaded or complained to the surrender part of that they produce, ठीक है, मतलब क्या हुआ करता था इस particular process के अंदर, या राजय उनके उपर कैसे depend हुआ करते थे, कि जो भी prediction होता था, या particular जो भी चीज इनके पास उगाए जाती थी, या इनके पास सकूती थी, उसका कुछ पार्ट या कुछ हिस्सा था, वो राजय को दिया जाता था, जैसे इसमें दिया हुआ है, इसका means होता है, कि इस चीज को मजगूर कर देना या particular की चीज के लिए बात दे करना है, मतलब like pressurize करना या force करना कि आप लोग इस चीज में से इतना हिस्सा राजा को या particular सामन्त वगर आपको दोगे, फिर आगे बोला किया है, sometimes these were claimed as rent due to the lord who arrested that he on the land, कभ कही के बार क्या होता था, कि इसमें as a rent के रूप में, या बोलते हैं as a, हम लोग बोलें, लगान के रूप में या कर के रूप में जो था उनको राजा वगरा को दिया जाता था उसके पीचे कारण क्या था, कि who arrested that he on the land, क्योंकि वो खुद के जो land हुआ कर दे थे, वो उसके भिहाब पर राजा वगरा उनसे ऐसा कर या ऐसा बोलते हैं या लगान वगरा लिया कर दा था, कहने में जो हो गया कि सबसे पावरफुल जो होता था, राजा होता था, ना की किसान होता था, फिर आगे दिया हुए, revenue was also collected from the traders, इसके सबस्त क्या बोले गया है, कि जो collectors होते थे, collector मतलब, हम लोग बात करें हैं पर collect commits होता है, एकटा करना, तो revenue जो होता था, वो भी क्या traders होते थे, व्यापारी जो होते थे, उनसे ली जाती थी, कि कर्व अगेरा भी इस time पर लागू किये जाते थे, अब यहां पर कुछ कर्व अगेरा दिया है, हमारे नीचे वाले box में, जिसमें दिया हुए 400 taxes, कौन कौन से taxes है, वो देखते हैं, अब इसमें दिया हुए, the inscription of the cholas who rule in the Tamil Nadu, refer to more than 400 terms for the different kinds of taxes, मतलब क्या बोला गया है, चोला जिस time पर rule क्या कर देते, या चोला ये particular dynasty है, वो जिस time पर rule क्या कर देते, Tamil Nadu के अंदर, तो बताया गया है कि वहां पर inscriptions है, मतलब आपके अभी लीग होगेरा लिखे गया है, जैसे दिया हुए, the most frequently mentioned taxes वेटी, ठीक है, अगर में लोग बात करें, ज्यादा tax जो लिया जाता था, या main जो taxes है, उसमें से पहला tax इसमें पताय गया है, वेटी, और ये किस लिए था? अगर कोई छत डालना चाहता है, अगर कोई छत डालना चाहता है, अगर पर्टिकलर, जिसे आज हम लोग बात करें, construction होगरा होता है, तो अगर हम लोग डालते हैं, या फिर आद में construction करवाते हैं, तो कमाल इसकोई tax होगरा नहीं लेते हैं, लेकि उसमें पर्टिकलर कोई मजदूर है, या कोई भी category है, राजा से नीचे वाला, तो अगर वो घर बनाना चाहता है, तो इसके से tax होगरा, या particular rent होगरा के रोपने से कुछ लिया जाता था, इसके साथ साथ बोला गया है, the use of ladder to the climb palm tree, इसके साथ साथ जो palm tree हुआ कर देते हैं, उसके ओपर चड़ने के लिए जो सिद्धिया होती थी, ठीक है, या बोल सकते हैं, ladders हुआ करते थे, उसके ल on, sorry, I repeat, addresses on succession to family property, इसके साथ साथ कि महान लोग कोई family है, जिसमें property increase हुई, मतलब property का बढ़ोत्री हुए, या बोल साथ हैं, उनकी property जो है, LSA, उसके कुछ tax वगरा करना, मतलब केना, उनकी property में भी राजा का हिस्सा हुआ करता था, फिर आगे दिया हुआ है, are any such taxes collected today, मतलब उपर जो taxes दिये गए है, कुछ example या जो कुछ कर वगरा बताए गए है, क्या उनमें से कुछ taxes अभी भी हमारे से लिये जाते हैं, या collect किया जाते हैं, तो obviously हम लोग बोलें, ऐसे नहीं लिये जाते हैं, but different kinds के taxes लिये जाते हैं, जो कि normal हम लोग अलग अलग product या अलग चीज लिये जाते थे, मतलब उपर जो taxes लिये जाते थे, तो सारे taxes किसमे help आता था, कि राजा की financial position हुआ अगर थे, financial position से मतलब कि राजा कैसे लाइक उसके पर पैसा होगा या उसके ख़जाने में पैसा कहां से आएगा, यह सब चीजी जो होगा, वहां से especially इसको यहां से पावर होते थे, यह बोल चते हैं, इनके अलग-अलग होते हैं, लाइक मकान होते थे, फोर्ट होते थे, उनका जो खर्चा था, वो भी यही से निकलता था, आगे दिया है, next, they were also used to fight wars, which were in the turns expected to the leads of actions of wealth in the forms of the plunder as the access to land as well as the trade routes, ठीक है, मतलब इसके साथ-साथ यह fight, मतलब वार वग किया करते थे, जो कि किस के रूप में लड़ते थे, जिससे उनके लगता था कि हमारे को उससे कुछ पैसा मिलेगा, या वहां से जो भी लूटा हुआ सामान है, उससे हमारी wealth बढ़ेगी, मतलब एनमी उनकी economical condition, यह finance condition क्या होगी, increase होगी, अब इसके अलावा बोलाएं कि access to the land as well as trade routes, इसके साथ उनकी जो land अगरा जब हुआ अगरते थे, मतलब जो जमीन हुआ करती थी, तो उसको as a trade routes के रूप में, trade routes मतलब व्यापार अगरा करने जाना हो तो उस route मतलब रस्ते के रूप में काम में ले लिया, या different different ways में वो उस route को काम में लिया करते थे, फिर next दिया गया, इसके अंदर, in the, sorry repeat, in what ways was this formation of administration different from the present day system, अगर आज की हम लोग बात करें, तो ये आज के time के, या भूलते हैं, आज के समय से कैसे हमारे administration system से बिलकुल अलग है, या सीधे सीधे बोले, तो आज का जो administration system है, वो पहले बारे administration system से कैसे different है, और administration मतलब प्रशासन, कैसे कोई रूल करता है, तो उस चीज से अगर हम लोग compare करें पहले और अपके में, तो ये कैसे अलग-अलग है, तो हम लोग बोले हम बहुत अलग है, बहुत difference है, पहले kingship हुआ करती थी, मतलब राजा राज किया करता था, आज के time पे हमरे हैं कोना है, prime minister, president अगरा है, मतल अगे नेक्स दिया गया है, these resources were used to finance, the king's established as well as for the construction of temple's fort, they were also used to fight wars अगरा, तो ये हम लोग भी discuss कर चुके है, कैसे कैसे राजा अगरा के लिए help करता है, किसी construction का, कैसे कैसे राजा अगरा महा पे revenue कर लेता है, किस तरीके से जो है particular राजा लडाई करता है, वो भी loot अगरा करने अगरा के लिए, तो ये सब चीज़े हम लोग अभी discuss कर चुके, तो अच्छी के अभी हम लोग देखें, next वाला paragraph, the functionaries of the collecting revenue were generally recruited from the influence families, क्या होता था कि like, जो revenue collect किया दाता था, तो इसमें जो recruitment होता था, मतलब, वहाँ पे जो लोगों को post दी जाती थी, या वहाँ पे जिनको नौपी दे जाती थी, तो वह लोग कौन वहाँ करते थे, influence family से, मतलब, वह लोग जो की प्रभाव चाली है, मतलब, राजा से काफी जादा inspired है, काफी influence है, वह नहीं family से, उनको क्या किया था, appoint किया जाता था, ताकि क्या हो, एक trust बना रहे, एक विस्वास बना रहे, कि वह लोग जो भी revenue collect करेंगे, वो सीधे सीधे हमारा बुला करेंगे, और उसमें कुछ भी hairfare नहीं करेंगे, मतलब, कैने में, उसमें कुछ भी गपला नहीं करेंगे, ठीक है, फिर next दिया गया है, and the position was often heredity, और उनकी position जो हुआ करती थी, कैसे हुआ करती थी, heredity, अब heredity मतल मतलब एक के बाद ही, जैसे एक फैमिली में किसी को collector revenue बना दिया है, या revenue collector बना दिये गया है, तो उसके बाद next उसका बीटा बन गया, फिर बेटा मर गया, तो उसके बाद next वाला बेटा, जैसा एक revenue collector के लिए हुआ करता था, वैसा ही same कि इसके साथ होता है, आर्मी के साथ मतलब, for example, एक फैमिली में कोई army man है, तो next जो बनेगा, उसका बेटा ही army man बनेगा, जैसा हुआ करता था, in many cases, close to relative of the kings have these questions, अगर हम लोग कई और केसिस की बात करें या और चीज़ के लिए बात करें, तो उसमें राजा के साथ, या राजा के जो बोल सेते हैं, like family में से कर देते, उन्हों को ही ये post दी जाती थी, revenue collect करने की, ताकि क्या हो, राजा के साथ कोई भी विश्वास घास, या बोल सेते हैं, particular, कोई भी इनके साथ, गलत चीज, इनके साथ ना हो, आज के लिए 7th class यहीं तक, बाकि हम लोग कल, या next class के अंदर हम लोग लेंगे, उसके खरेंगे, तक यू वेरी मुच्छ.